हेलो फ्रेंड, एक नया वीडियो आज भी डाल रहा हूँ। आज सात लोगों का पार्सल डिस्पैच हुआ है प्राइवेट कुरियर और स्पीड पोस्ट से, ठीक है। रिसीव में हर वीडियो में दिखा दिखा देता हूँ, फिर ऊपर से जिसका पार्सल गया है उसको भी व्हाट्सअप कर देता हूँ, ठीक है। और व्हाट्सअप भी एक बार ज़रूर चेक करके अपडेट हमको भी दे दीजिएगा। जब पार्सल मिल भी जाता है, बाहर नहीं भी मिलता है, तब भी हमको एक बार अपडेट ज़रूर दीजिएगा। और कलकत्ता में एग्जीबिशन इस महीना का लास्ट में है, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस कलकत्ता एग्जीबिशन होने जा रहा है। हर महीना कहीं ना कहीं एग्जीबिशन होते रहते हैं, तो आप लोग सीखने के लिए, नए व्यूअर्स के लिए सीखने के लिए आप लोग एग्जीबिशन अटेंड करना पड़ेगा। और इस लाइन में बहुत ही जानना समझना ज़रूरी होता है, क्योंकि इस लाइन में सबसे बड़ा बात होता है सीखना। आप अगर सीख नहीं पाओगे तो इस लाइन में आप कॉइन कलेक्ट भी नहीं कर पाओगे। आम चालान से अभी भी कुछ सिक्का ऐसे भी है जो रेयर की तरफ कॉइन है, जो अभी भी मिल सकता है, लेकिन लाखों सिक्का छांटने में एक ही रेयर कॉइन मिलता है, ये बात को भी ध्यान में रखना है। और हर कॉइन, हर पुराना कॉइन कीमत नहीं होता है। कॉइन में कुछ खास बात होता है जो दूसरा कॉइन में होता नहीं है। मिंटेज कम होता है तो उसी को कॉइन, वही कॉइन को रेयर माना जाता है। पुराना कॉइन बहुत सारा आदमी समझता है हमारे पास 200-500 कॉइन है, सब लाखों में बिकता है, ऐसा कोई बात नहीं है। लेकिन पुराना सिक्का बिकता है, लेकिन रेयर बिकने वाला आइटम होता है वही बिकता है, ठीक है। बुक भी आ गया है नया ट्रेन एडिक्शन का बुक, सबका पास आहिस्ता आहिस्ता से अवेलेबल भी हो जा रहा है। और प्राइस भी मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांडिंग आगे बढ़ रहा है और बहुत जल्दी आप लोग को भी अपडेट मिलेगा जो प्राइस किस हाल में बढ़ रहा है। शायद जिसका पास पुराना माल बाइंग है उसी प्राइस में शायद आपको कम प्राइस में मिल जा रहा है, लेकिन जिससे पास भी मिल जा रहा है जल्दी से जल्दी उठा लीजिए, क्योंकि प्राइस मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, बहुत ज़्यादा। क्योंकि जब बढ़ जाएगा तो मेरा आप ये वाला बात को आप मिला लीजिएगा, ये यूट्यूबर ने एक बात बताया था ये वाला बात आपको, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का फर्स्ट कॉइन आपको दिखा रहे, दिखाने जा रहा हूँ, ten rupees bimetallic coin two thousand seven noida mint, पूरा बी एन सी कॉइन है, ठीक है, लस्टर के साथ पूरा, ठीक है। थ्री फिफ्टी, तीन सौ पचास रुपया पर पीस सेम प्राइस में आपको मिलने जा रहा है। ये भी स्क्वायर आइटम है, ठीक है। Two thousand seven noida mint, ten piece का लॉट अवेलेबल है, टेन पीस नहीं sorry nine piece, nine piece का लॉट अवेलेबल है, तीन सौ पचास रुपया में आपको मिलने जा रहा है पर पीस, ठीक है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ रेन ड्रॉप ट्वेंटी रुपीज़ का two thousand twenty two Hyderabad mint. एक पीस लीजिएगा तो अस्सी रुपया, टेन पीस का लॉट लेता है तो सात सौ रुपया टेन पीस का लॉट आपको मिलने जा रहा है। पूरा बी एन सी कॉइन है, ठीक है, ये भी कलेक्टेबल आइटम है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ टू रुपीज़ Sri Aurobindo का बॉम्बे मिंट से B U N C coin nineteen ninety eight Bombay mint, पूरा बी यू एन सी coin है, गोल्डन लस्टर के साथ Sri Aurobindo.
टू पीस ही अवेलेबल है, ओनली टू पीस ही अवेलेबल है। प्राइस होने जा रहा है फोर हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। ये तीनों मीन से ढलाई किया है, तीनों मीन का ही स्क्वायर में है। यूएनसी प्राइस रखा गया है दो सौ रुपया न्यू बुक में, ठीक है। तो मेरे हाथ में एक कॉइन है बॉम्बे मीन का, टू पीस अवेलेबल है, चार सौ रुपया पर पीस के हिसाब से मिलने जा रहा है। टू पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ पचास पैसा RBI कॉपर निकल में Hyderabad mint से। ये भी काफ़ी डिमांडिंग कॉइन है। ढाई सौ रुपया प्राइस बुक में रखा गया है यूएनसी प्राइस में, ठीक है ना। तो इसके पी शायद नाइन एडिक्शन बुक में शायद मेरे ख्याल से पचास रुपया था, अभी नया एडिक्शन बुक में ढाई सौ रुपया आया है, मतलब बहुत ही डिमांडिंग होने जा रहा है और आगे भी और भी डिमांडिंग होते जाएगा। आज जो प्राइस में मिल जा रहा शायद दो तीन चार महीना पहले यही प्राइस में शायद दोबारा ना मिलेगा। तो Hyderabad में इनका है फाइव पीस अवेलेबल है, बी एन सी कॉइन है, पचास पैसा RBI, price होने जा रहा है five hundred rupees. Five piece available है, पूरा बी एन सी कॉइन है, ठीक है, फाइव पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ पचास पैसा fss में Dandi March B U N C coin है। ये भी कलकत्ता मीन का एक कॉइन है, ये भी काफ़ी डिमांडिंग कॉइन है। पचास पैसा Dandi March Calcutta mint, price होने जा रहा है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, चार सौ पचास रुपया पर पीस, टू पीस अवेलेबल है, ठीक है। इसका यूएनसी प्राइस आया है बुक में three hundred rupees UNC price, ठीक है। तो जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है, चार सौ पचास रुपया में आपको मिलने जा रहा है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ निकल ब्रास में madan Mohan malviya Hyderabad mint, ठीक है। फाइव पॉइंटेड स्टार शायद आपको नज़र आ रहा है, फिर भी मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। फाइव पॉइंटेड स्टार है, nickel brass Madan Mohan Malviya Hyderabad mint. ये भी काफ़ी डिमांडिंग सिक्का हो गया है। बुक में, नया बुक में दो सौ रुपया यूएनसी प्राइस रखा गया है, ठीक है। पिछले नाइन एडिक्शन बुक से टेन एडिक्शन बुक का प्राइस मिले मिलाइएगा तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा, ठीक है। तो ये प्राइस आपको मिलने जा रहा है सिक्स हंड्रेड रुपीज़, छः सौ रुपया पर piece, Madan Mohan Malviya Hyderabad में। थ्री पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ वन रुपीज़ कॉपर निकल में, सिंगल पीस अवेलेबल है, ओनली वन पीस अवेलेबल है। पहले कॉइन का कंडीशन देख लीजिए कैसा है, असक लाइन देख लीजिए, एकदम प्रॉपर क्लियर असक लाइन है, नाक मुँह एकदम प्रॉपर क्लियर दिख रहा है, क्योंकि बहुत सारा कॉइन में ये जो हिस्सा होता है पूरा घिस जाता है, ठीक है ना। लेकिन मेरे हाथ में जो कॉइन है एकदम पूरा क्लीन, एकदम साफ सुथरा कॉइन, एकदम बढ़िया कंडीशन का कॉइन है, ठीक है। तो कॉइन होने जा रहा है 1988 noida mint, ठीक है। ये भी काफ़ी डिमांडिंग और रेयर आइटम है। 1988 noida mint A U N C condition का, ए यू एन सी कंडीशन मेरे हाथ में है, ठीक है ना।
फाइनल प्राइस आपको मिलने जा रहा है three thousand rupees. Three thousand rupees में आपको 1988 noida mint आपको मिलने जा रहा है। एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ two rupees small family Bombay mint से 1993 Bombay mint, पूरा मिरर फिनिशिंग वाला कॉइन है मेरे हाथ में। टू पीस ही अवेलेबल है बी एन सी कंडीशन में, small family हैप्पी फैमिली, ठीक है। सात सौ रुपया प्राइस होने जा रहा है। सेम प्राइस में दे, दे रहे देने जा रहा हूँ क्योंकि इसमें भी प्राइस मैंने बढ़ाया नहीं है, आगे बढ़ गया है लेकिन मैंने बढ़ाया नहीं है क्योंकि मेरे पुराना बाइंग है, अवेलेबल है, उसलिए मैं जब तक मेरे हाथ में पुराना माल रहेगा मैं उसी प्राइस में देते जाऊँगा। जो नया बाइंग हो जाएगा तो नया प्राइस ऑटोमेटिक भी बढ़ेगा क्योंकि मेरा भी कुछ करने का इसमें कोई काम ही नहीं रहेगा, ठीक है ना। तो सात सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है, टू पीस अवेलेबल है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ ten rupees bi metallic coin B N C condition का, parlament Calcutta mint का ये कॉइन है, ten rupees bi metallic coin, two piece ही अवेलेबल है। प्राइस होने जा रहा है एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, आठ सौ पचास रुपया parlament Calcutta mint, ठीक है। और जैसे हाल में जो सिक्का दिख रहा है, जो कैप्सूल के अंदर है, जो कार्ड होल्डर है, स्लिप के अंदर है, जैसे जैसे दिख रहा है वैसे ऐसे जाएगा आपका पास। खास तौर से नया व्यूअर्स के लिए बोल रहा हूँ, नया जो इस लाइन में आ रहा है, नया कलेक्टर हमसे बाइंग कर रहा है, उस सब के लिए ये अपडेट है, पुराना सबको पता है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ, ये भी एक ten rupees bi metallic coin, एक रेयर कॉइन, आज़ादी का अमृत महोत्सव 2021 noida mint. इसमें भी प्राइस बढ़ गया है। नाइन एडिक्शन बुक में पाँच सौ रुपया प्राइस रखा गया था, इस साल का जो नया बुक सात सौ रुपया प्राइस रखा गया है। तो इसलिए ये भी प्राइस में और भी ज़्यादा बढ़ाव देखने को मिला है और आगे भी बढ़ेगा। तो फिलहाल मेरे पास पुराना रेट में ही है, आपको दो ही पीस अवेलेबल है, आठ सौ पचास रुपया में आपको मिलने जा रहा है। टू पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। एक रेयर कॉइन है, बुक में भी रेयर लिखा हुआ है। नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ, dadabhai naoroj Hyderabad mint से। ये वाला काफ़ी डिमांडिंग सिक्का है। मेरे ख्याल से नया नाइन आपका टेन एडिक्शन बुक में मेरे ख्याल से शायद सात सौ रुपया प्राइस आया है यूएनसी ग्रेडिंग में। ये Hyderabad mint का five rupees copper nickel B U N C coin है, ठीक है। टू पीस अवेलेबल है, पंद्रह सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है, ठीक है। टू पीस अवेलेबल है Hyderabad mint का, dadabhai naoroj, five rupees copper nickel. Next coin आपको दिखा रहा हूँ, radhakrishnan Calcutta mint बी वन सी कंडीशन में। टू पीस अवेलेबल है, टू ही पीस अवेलेबल है radhakrishnan कलकत्ता मिंट, ठीक है। ये भी काफ़ी डिमांडिंग सिक्का हो गया है। प्राइस में इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ाव दिखने को मिला है, पिछले बुक से नया बुक में बहुत ज़्यादा बढ़ा है इसमें, इस ये वाला कॉइन में प्राइस में, ठीक है ना। तो नया बुक में नया यूएनसी में एक हज़ार रुपया प्राइस रखा गया है। तो एक हज़ार प्राइस रखा गया तो मार्केट का वैल्यू आप लोग समझ सकते हो, क्योंकि बुक का प्राइस से मैच नहीं होता है, मार्केट का प्राइस बहुत ज़्यादा आगे रहता है, ठीक है, ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो ये आपको पंद्रह सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है एक कलकत्ता मीन का एक रेयर कॉइन है, radhakrishnan कलकत्ता मीन। ये भी एक रेयर कॉइन है, five rupees FSS में लाल बहादुर शास्त्री कलकत्ता मीन, एक mule coin है fss में, एक ही पीस अवेलेबल है, पंद्रह सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है, एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। पूरा बी एन सी कंडीशन का कॉइन है, एक ही पीस अवेलेबल है। नेक्स्ट रेयर कॉइन आपको दिखा रहा हूँ आज आपका, सॉरी ये वाला है कोमागाटा मारू कलकत्ता मीन का ये कॉइन है, nickel brass B U N C condition में, ठीक है। इसमें भी प्राइस बढ़ के आया है। तो ये कलकत्ता मीन का ये कॉइन मेरे हाथ में है, एक ही पीस अवेलेबल है बी यू एन सी कंडीशन में। प्राइस होने जा रहा है पंद्रह सौ रुपया, one thousand five hundred rupees में आपको मिलने जा रहा है Komagata Maru Calcutta mint. Next rare coin आपको दिखा रहा हूँ तिलक की fss में five rupees B U N C condition में, ठीक है। इसमें भी प्राइस बढ़ गया है। Bombay mint से कॉइन है, निकल आपका सॉरी fss में बी यू एन सी कंडीशन में, तिलक की फाइव रुपीज़ प्राइस होने जा रहा है सत्रह सौ रुपया, one thousand seven hundred rupees. एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है, क्योंकि ये वाला नया बुक में तेरह सौ रुपया यू एन सी ग्रेडिंग में प्राइस रखा गया है। फिर भी मैं एक बार तब भी दिखा देता हूँ आपको, क्योंकि बुक तो ऐसा ऐसा सबका पास अवेलेबल होते जा रहा है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा मैं भी दिखाता हूँ, देख लीजिए। ये वाला तिलक की fss वाला फैटिंग स्टेनलेस स्टील यूएनसी ग्रेडिंग में तेरह सौ रुपया प्राइस रखा गया है, ठीक है, देख लीजिए। तो ठीक है, नेक्स्ट कॉइन आपको दिखा रहा हूँ, एक cross coin ten rupees bimetallic coin, एक rare coin two thousand five noida mint, ठीक है। ये जो स्पॉट नज़र आ रहा है ये मीन का तरफ से है, ठीक है ना, मीन का तरफ से शायद कलर का फ़र्क हो गया होगा। Two thou-, two thousand five noida mint ten rupees bimetallic coin, cross coin एक रेयर आइटम, इसका प्राइस होने जा रहा है Three thousand rupees. Three thousand rupees में आपको एक रेयर कॉइन मिलने जा रहा है। एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट रेयर कॉइन आपको दिखा रहा हूँ, तिलक जी की। तिलक जी की कॉपर निकल में एक काफ़ी एक्सट्रीमली रेयर कॉइन होते जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है, बहुत ज़्यादा। और जिसका पास है तो मतलब उसका कलेक्शन बहुत ही हार्डली होता है और डिमांडिंग होता है ये वाला सिक्का ऐड होने में, क्योंकि तिलक जी की बहुत डिमांडिंग सिक्का आगे है और आगे भी रहेगा, क्योंकि एक्सट्रीमली रेयर की तरफ ये चला जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। न्यू बुक में छः हज़ार प्राइस रखा गया है, तो आप लोग मार्केट का प्राइस हिसाब लगा सकते हो कि इस हाल में बढ़ सकता है और बढ़ भी गया है, ठीक है। तो मेरे हाथ में एक ही पीस अवेलेबल है, प्राइस होने जा रहा है एट थाउजेंड रुपीज़, आठ हज़ार रुपया में आपको मिलने जा रहा है तिलक जी की कॉपर निकल में B U N C condition में फाइव रुपीज़, ठीक है। एक रेयर कॉइन, एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। एक कॉइन है, सिल्वर कॉइन है, ten rupees, B U N C condition में मेरे हाथ में एक कॉइन है, एक ही पीस अवेलेबल है, सन लोटस 1970 कलकत्ता में, एक ही पीस अवेलेबल है सन लोटस। प्राइस होने जा रहा है five thousand two hundred rupees में, पाँच हज़ार दो सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है। एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट रेयर कॉइन आपको दिखा रहा हूँ, एक फर्स्ट स्ट्राइक कॉइन है, Mysore university first strike coin B U N C condition में। इसका ओनली फाइव थाउजेंड ही मिंटेज है। मिंटेज बहुत सारा आदमी को पता है और जिसको नहीं पता है वो जान ले, फाइव थाउजेंड ही मिंटेज है, Mysore university first strike coin, ठीक है। एक ही पीस अवेलेबल है, बहुत ही डिमांडिंग सिक्का है। और ये दो तीन साल का बाद देखिएगा, मेरे एनालिसिस है कम से कम दो तीन साल अगर होल्ड कर लीजिएगा तो कम से कम पच्चीस से तीस हज़ार का ऊपर बिकने वाला ये आइटम बन जाएगा, Mysore university first strike coin, ठीक है। इसका प्राइस होने जा रहा है final price ten thousand, ten thousand में आपको मिलने जा रहा है Mysore university first strike coin, ठीक है। तो ठीक है, कॉइन का कलेक्शन ख़त्म है और कुछ सेट है, दो तीन सेट, तीन सेट है, वो दिखा देता हूँ जो मेरे कलेक्शन में आया है। यूएनसी सेट एक ही पीस अवेलेबल है, ये वाला योगा, ठीक है, यूएनसी सेट है, ठीक है। इधर में लिखा हुआ है यूएनसी सेट योगा। एक सिल्वर कॉइन है, फिफ्टी परसेंट इसमें सिल्वर है, जो किस कंडीशन में कॉइन बना है, किस किस मटेरियल्स यूज़ यूज़ हुआ है, इसमें पूरा डिटेलिंग दिया हुआ है। जैसे कि इसमें दिखा देता हूँ, सिल्वर है फिफ्टी परसेंट, कॉपर है फोर्टी परसेंट, निकेल है फाइव परसेंट, जिंक है फाइव परसेंट, ठीक है। तो ये वाला सिल्वर है और ये वाला है बाईमेटेलिक कॉइन, देख लीजिए, एक तो कॉइन है एक सौ का और एक तो कॉइन है टेन रुपीज़ का, ठीक है। ये भी काफ़ी डिमांडिंग सेट है यूएनसी सेट ये होगा। इसका प्राइस होने जा रहा है छः हज़ार रुपया। एक ही पीस अवेलेबल है, एक ही सेट ही अवेलेबल है। जिसको मैसेज पहले आएगा उसी को ही ये बुक करा दिया जाएगा, क्योंकि मेरे पास टू पीस अवेलेबल ही नहीं है। ये भी काफ़ी डिमांडिंग सेट है, एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। नेक्स्ट सेट आपको दिखा रहा हूँ, ये वाला है गुर्ता गद्दी, ये भी यूएनसी सेट है, ठीक है। इधर लिखा हुआ है गुर्ता गद्दी यूएनसी सेट। इसमें भी सेम मटेरियल यूज़ यूज़ किया हुआ है, ठीक है ना, सिल्वर, कॉपर, निकल, जिंक। और ये भी एक सौ का कॉइन है और एक दस का कॉइन है, ठीक है ना। ये भी काफ़ी डिमांडिंग सेट है आपका यूएनसी सेट में गुर्ता गद्दी। इसका प्राइस होने जा रहा है चार हज़ार तीन सौ रुपया, ठीक है। चार हज़ार तीन सौ रुपया में आपको एक सेट मिलने जा रहा है। इसका भी सिंगल सेट ही अवेलेबल है, ठीक है। इसका भी सिंगल सेट ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। तो आज का वीडियो का लास्ट सेट ये वाला है Indo Africa three D Indo Africa, ये भी यूएनसी सेट है। इसका भी मैं दिखा देता हूँ, एक 500 का कॉइन लगा हुआ है, एक टेन रुपीज़ का कॉइन लगा हुआ है। इसमें भी किस किस मटेरियल से कॉइन रेडी किया हुआ है सब इसमें डिटेलिंग दिया हुआ है, ठीक है। आप पढ़ सकते हैं, जब सेट आपका हाथ में जाएगा तो आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। ये भी काफ़ी डिमांडिंग सेट है इंडो अफ्रीका। इसका प्राइस होने जा रहा है छः हज़ार आठ सौ रुपया। छः हज़ार आठ सौ रुपया में एक यूएनसी सेट आपको मिलने जा रहा है। ये भी एक ही पीस अवेलेबल है, क्योंकि मेरे पास जो भारी डिमांडिंग वाला सेट वही मैं लाता हूँ और उसी का एक या दो ही पीस अवेलेबल हो पाता है, ठीक है ना। जिसका मैसेज पहले आएगा उसी को ये बुक करा दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।